बिस्मिल्लाहिराहमानीरहीम असलामुलेकुम वेलकम टू टेस्टी कीजन वीवर्स आज मैं आपके साथ एक रेसिपी शेयर कर रही हूं जो बहुत ही सौफ्ट और बहुत ही क्रीमी मैंगो ब्रेड आइसक्रीम की रेसिपी है तो चलिए बिस्मिल्ला करते हैं जी मैंगो ब्रेड आइसक्रीम के लिए हमें चार स्लाइस चाहिए चाहिए च्छोटे-च्छोटे पीस करके इसमें डाल रही हूं जी चारो स्लाइस को मैंने इसमें डाल दिये और यह मैंने तकरीबन वन एन हाफ लिटर दूड लिए इसी से कुछ पोर्शन में इस्तमाल करूंगी दूड को और ब्रेड स्लाइस को बहुत अच्छी तरीके से मैंने ब्लेंड करना है इतना ब्लेंड करना है कि बिल्कुल स्मूथ हो जाए जी यह देखें कि मैंने ब्रेड स्लाइस को और दूड को बहुत अच्छी तरह ब्लेंड कर लिया और आप देखें यह बिल्कुल एक स्मूद पेस्ट हमारे पास आगया है वन एंड हाफ लिटर दूद में से कुछ पोर्शन लेकर मैंने स्लाइस के साथ इसे ब्लेंड की अच्छी तरह और अब हम क्या करते हैं बाके दूद को हम गरम करते हैं इसे पकाते हैं अच्छी तरह पहले अभी मैंने इसमें कोई भी चीज शामिल नहीं किया सिर्फ दूद को मैं बॉइल करूंगी और उसके बाद हम अपनी आइस्ता इस्ता चीजे शामिल करना शुरू करेंगे दूद बॉइल हो गया और आप हम क्या करते हैं कि यह है हमारा पेस्ट ब्रेट का और दूद का इसमें शामिल कर रही हूं में विस्विल्ण रह्मानी रही है इसे हम पकाएंगे जब तक के दूद गाड़ा नहों जए पहले इसको चित्रा से मिक्स कर देती हूं में आंच आप दर्म्यानी से भी नीचे रखें और इसको लगातार हिलाती रहें जी ब्रेट डालने के बाद यह देखें कि अब इसकी तिक हो गया है और इसको इतना ही हमें कुक करना था इसका प्रोसीजर कुकिंग का बहुत थोड़ा ब्रेट डालने के बाद यह दुबारा बॉइल होना शुरू हो गया और इस वकत मैं इसका फ्लेम बंद कर रहे हूं क्योंकि इसको इतना ही हमें पकाना था अच्छा जी इसे हमने चूले पे से उतार दिये और अब मैं यहां पे कुछ पोर्शन इसका अलग कर रही हूं क्योंकि मुझे शुगर फ्री आइसक्रीम बनानी है अब ही मैंने इसमें कुछ भी शामिल नहीं किया है यह साइड बाइ साइड सासत तयार होती रहेगी शुगर फ्री और हमें इसको ठंडा करने का भी इंसार करने हैं यह थोड़ा सा कूल ड़न हो जाए तो फिर मैं बाकी चीज़े इसमें शामिल करूंगी फिलहाल मैंने यह थोड़ा सा पॉर्शन इसका अलग कर लिया है अच्छा शुगर फ्री मैंने थोड़ा सा पॉर्शन अलग कर लिया है और अभी यह बहुत गरम है तो इसमें गरम गरम में एक कप चीनी जो मैंने अल्रेडी ग्राइंड करके रखी ती यह इसमें अब इसको पकाने की जुरूत नहीं है अभी यह बहुत गरम है तो यह इजी लिए इसके अंदर मिक्स हो जाएगी इसको अच्छी तरह हिला के तो हम इसको छोड़ देंगे थोड़ी देर के लिए जब तक कि यह थोड़ा सा ठंडा नहों हो जाए मैठीरियल जी यह देखें कि शुगर फ्री आइस क्रीम में मैंने फ्रेश क्रीम और मेंगो पल्प सामिल कर दिया यह इसको तियार है इसका मेटिरियल और अब हम चीनी वाली तियार कर देते हैं यह मेरे पस एक कप होम क्लेक्टिड फ्रेश आइस क्रीम है आप घर में यह कठी कर लें और उसके बाद आप इसको अपनी सुट्स में इस्तमाल करें तो यह बाजार के खोई वगारा से बहुत बहतर है यह यह फ्रेश क्रीम डाल दी मैंने और इसके बाद यह मैंगो पल्प है इसे भी मैंने पहले बीट किया था बहुत अच्छी तरह और आप यह देखें कितना स्मूथ है बिल्कुल मैं इसको पहले बीट करके रख चुकी हूं तो हमने यह शामिल किया इसमें कोई भी एकुरेट कॉंटिटी नहीं है आप अपन अच्छी पसंद के मताबिक थोड़ा पल्प डालें या जादा डालें यह आपकी अपनी मर्जी पे मुनहसी है लेकिन मैंने यह दो बड़े साइस के आम थे मैंने उनका पल्प तियार किया यह अगर आपको आम जादा पसंद है तो कॉंटिटी आप जादा भी कर सकती है इ अच्छा जी अब तमाम इस मिक्स्चर को हम अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेते हैं ताके फ्रेश क्रीम मैंगो पल्प और ब्रेड और दूद का अमेजा अच्छी तरह से एक जान हो जाए आइस क्रीम का बैटर बिलकुल तयार है और शुगर फ्री में मैंने पहले ही आइ इसको मैंने रख दिया इसे अब हम फ्रीज करेंगे क्योंकि अल्रेडी ही ठंडी है बिलकुल तो फॉरा इसको फ्रीजर में रख देंगे और अब मैं डाल रहे हूं अपने स्मोल्ड में बिस्मिल्लायरहमानी रहे आप चाहें तो इसके कुलफी भी जमा सकती है या स्लाइ स्लाइस में ले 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 जिस तरह से पसंद हो उस तरह से आप इसको शेव दे सकती है मैं इसके स्लाइस पनाऊंगी बहुत ही सॉफ्ट और बहुत क्रीमी आइस क्रीमियों होगी इंशालात अला जी ये देखें कि ये मैं अब कौंज बना रही हूँ बच्चों के लिए इंतहाई दिल्चस्प और ऐसी चीज जिसके पर बच्चे लपक क्याते है जी ये देखें कि मैंने मुख्लिफ ये चीजों में मैंने इसको टांसर कर दिया अपने मेरील को ये तीनों चीजे जो है ये विच शुगर है और ये दोनों विदाउट शुगर है इन सब चीजों को अब मैं जिमने के लिए फ्रीजर में रख रही हूँ जी अलहमदुलिल टेस्टी किचन की क्रीमी एंड सॉफ मैंगो ब्रेड आइस क्रीम बिल्कुल तयार है मस् ट्राइब इस यूनिक फ्लेवर्ड एंड रेसे पी औफ मैंगो ब्रेड आइस क्रीम एड यूर हूम और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत शुक्रिया, अल्लाहाफीज निगेवान बहुत शुक्रिया, अल्लाहाफीज निगेवान बहुत शुक्रिया, अल्लाहाफीज निगेवान